Welcome to STUDY GO with ZEENAT. For more videos, subscribe the channel and for latest update, follow us on Telegram and Instagram. अगर आपको इस सब्जेक्ट की सारी वीडियोस चाहिए तो वो सारी वीडियो एक ही playlist में मिलेंगी। उस playlist के लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार आप जरूर चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
IPC में Section 349 से लेकर 358 तक के जो प्रोविज़न हैं वो force, criminal force and assault से संबंधित हैं। तो यहाँ पर आज के वीडियो में डिस्कस किया जाएगा कि force क्या होता है, जैसे कि Section 349 में डिफाइन है, एंड criminal force जैसे कि आपका Section 350 में डिफाइन है, एंड assault जैसे कि Section 351 of IPC में डिफाइन है। तो ये तीनों सेक्शन हम डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में। बाकी के जो बचे हुए सेक्शंस हैं मैं कोशिश करूँगी कि उसको नेक्स्ट वीडियो में आपको पढ़ा पाऊँ। साथ ही ये आपको पता होना चाहिए force को हिंदी में कहते हैं बल, criminal force को हिंदी में कहते हैं आपराधिक बल, एंड assault को हिंदी में कहते हैं हमला। Section 349 of IPC में force डिफाइन किया गया है। बताया ये गया है कि कब ये कहा जाएगा कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर बल का प्रयोग करता है, force यूज करता है। ऐसा तब कहा जाएगा जब वह व्यक्ति क्या करता है, दूसरे व्यक्ति में मोशन उत्पन्न करता है, दूसरे व्यक्ति को गति में लाता है, या फिर उसकी जो गति है, जो उसकी मोशन है उसमें परिवर्तन करता है, गति परिवर्तन करता है, या फिर सेसेशन ऑफ मोशन, जो उसकी गति है उसको समाप्त करता है, उसकी गति को रोकता है। तो इन that case ये कहा जाएगा कि वो व्यक्ति क्या करता है, उस व्यक्ति के ऊपर बल का प्रयोग करता है। या फिर तब भी ऐसा कहा जाएगा कि कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के ऊपर बल का प्रयोग करता है जब वह क्या करता है, किसी सब्सटेंस, किसी पदार्थ में इस तरीके से वो मोशन उत्पन्न करता है या फिर मोशन में चेंज लाता है, उस सब्सटेंस की मोशन में चेंज लाता है, या फिर उस सब्सटेंस की जो मोशन है उसको समाप्त करता है, उसको रोकता है। इन that condition ऐसा वो करता है इस प्रकार से कि जो ये सब्सटेंस है वो दूसरे पर्सन की जो बॉडी है उसके किसी पार्ट को क्या हो जाए, टच हो जाए, स्पर्श हो जाए, उसके कांटेक्ट में वो चला जाए, या फिर किसी ऐसी चीज़ से वो स्पर्श कर जाए जो कि किसी व्यक्ति ने पहनी हुई है, या फिर जो चीज़ वो लेके जा रहा है उससे वो टच हो जाए, उसके कांटेक्ट में वो आ जाए, या किसी ऐसी चीज़ से टच हो जाए, कांटेक्ट में आ जाए जो कि इस प्रकार से सिचुएटेड है स्थित है कि उसके, उस पदार्थ के कांटेक्ट में आने से जो दूसरा व्यक्ति है उसके सेंस ऑफ फीलिंग्स के ऊपर क्या पड़ेगा, प्रभाव पड़ता है, उसके संवेदन शक्ति पर प्रभाव पड़ता है। Then in such a situation ये कहा जाएगा कि वह व्यक्ति इस व्यक्ति के ऊपर क्या किया है, force का यूज़ किया है। प्रोवाइजो की अगर हम बात करें तो इसमें सिंपली ये कहा गया है कि ये जो मोशन कॉज किया जा रहा है, गति उत्पन्न की जा रही है या फिर मोशन में चेंज किया जा रहा है, गति में परिवर्तन किया जा रहा है या फिर सेसेशन ऑफ मोशन यानी कि गति समाप्त की जा रही है, गति को रोका जा रहा है, तो ऐसा अगर यहाँ पर जो तीन तरीके बताए गए हैं उन तरीकों में से किसी एक तरीके से अगर किया जा रहा है तभी कहा जाएगा कि force का यूज़ किया जा रहा है। तो पहला तरीका है by his own bodily power, यानी कि अगर कोई व्यक्ति अपनी खुद की बॉडीली पावर से मोशन कॉज करता है या फिर मोशन में चेंज करता है या फिर सेसेशन ऑफ मोशन करता है, देन इन दैट कंडीशन ये कहा जाएगा कि उसने force यूज़ किया है। सेकेंडली, या फिर उसने क्या किया है, किसी सब्सटेंस को, किसी पदार्थ को इस तरीके से डिस्पोज किया है, इस तरीके से डिस्पोज किया है कि उसको अपने पार्ट में कोई फर्दर एक्ट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, उसको मतलब कोई कार्य नहीं करना पड़ा, ना ही किसी अन्य व्यक्ति को कोई कार्य करना पड़ा, मतलब without any further act on his part और on the part of any other person क्या हो गया है, जो मोशन है वो कॉज हो गया है या फिर मोशन में चेंज हो गया है या फिर सेसेशन ऑफ मोशन हो गया। ये ऐसा अगर हो जाता है देन इन दैट कंडीशन ये कहा जाएगा कि उस व्यक्ति ने क्या किया है, यूज़ किया है force. थर्ड पॉइंट में सिंपली ये कहा गया है कि अगर कोई क्या करता है, किसी एनिमल को इंड्यूस करता है जिससे जो एनिमल है वो क्या हो जाता है, मूव हो जाता है या फिर उसके मोशन में चेंज हो जाता है या फिर उसका जो मोशन है, जो उसका मूवमेंट है वो क्या हो जाता है, वो रोक देता है। तो यहाँ पर बाय इंड्यूसिंग अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसके बारे में ये कहा जाएगा कि उसने क्या किया है, यूज़ किया है force. बेसिकली ये जो डेफिनेशन दी गई है ना force की, ये कोई ऑफेंस नहीं है, बट इस डेफिनेशन को इसलिए डाला गया है जिससे कि जो criminal force है एंड assault है, इन दोनों को अच्छे से समझा जा सके। अभी हम कुछ इलस्ट्रेशन डिस्कस करेंगे। पहले अभी हम criminal force डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद कुछ इलस्ट्रेशन डिस्कस करेंगे जिससे आपको force एंड criminal force ये दोनों टर्म ना बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। criminal force को डिफाइन किया गया है Section 350 में। इसके इंग्रेडिएंट हम देख लेते हैं जिससे आपको ये सेक्शन अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो पहला इसेंशियल इंग्रेडिएंट है Section 350 का कि इंटेंशनली किसी व्यक्ति पर force का यूज़ किया गया होना चाहिए।
सेकेंडली, ऐसा force उस व्यक्ति के कंसेंट के बिना यूज़ किया गया होना चाहिए। और थर्डली ये कहा गया है कि जो force है वो इसलिए यूज़ किया गया होना चाहिए जिससे कि कोई ऑफेंस कमिट किया जाए या फिर with the intention to cause और knowing it to be likely that it will cause injury, fear और annoyance to the person to whom it is used. या तो जो force है वो इसलिए यूज़ किया गया होना चाहिए कि ऑफेंस कमिट किया जा सके, या फिर इस इंटेंशन से यूज़ किया गया होना चाहिए कि किसी व्यक्ति को इंजरी कॉज हो, वो डर जाए या फिर उसको एनोयंस हो, या फिर इस नॉलेज के साथ किया गया होना चाहिए force का यूज़ कि भाई ऐसा force यूज़ करके क्या किया जा सकता है, किसी व्यक्ति को इंजरी कॉज किया जाने का लाइकलीहुड है या फिर फियर कॉज किए जाने का लाइकलीहुड है या फिर उसको एनॉय करने का लाइकलीहुड है। देन इन दैट कंडीशन ये कहा जाता है कि जो force आपने यूज़ किया है ना वो criminal force है। जैसे कि एग्जाम्पल दे रखा है कि जो ए है वो बी के ऊपर थूकता है, तो यहाँ पर ये चीज़ बी को क्या कर रही है, एनॉय कर रही है। किसी के ऊपर अगर हम थूकते हैं तो इस चीज़ से एनॉयंस उत्पन्न होता है, वो व्यक्ति एनॉय हो जाता है। देन इन दैट कंडीशन यहाँ पर ए ने बी के ऊपर थूका, तो इस चीज़ को हम कहेंगे कि ए ने क्या किया है, criminal force यूज़ किया है अगेंस्ट बी। और सिमिलरली एक और एग्जाम्पल है कि अगर कोई क्या करता है, जैसे कि मान लो ए किसी लेडी का जो कि पर्दे में है उसका पर्दा उठाता है, पर्दा रिमूव करता है, देन इन दैट कंडीशन वो व्यक्ति भी यह कहलाएगा कि उसने क्या किया है, criminal force यूज किया है within the meaning of section 350 of IPC. Basically ये जो परिभाषा दी गई है criminal force की Section 350 में, ये वाइडर है, बहुत ही ज़्यादा वाइडर है, बिकॉज इसमें इंक्लूड है हर तरह का force. ऐसा force जिसका ऑब्जेक्ट क्या है, एक मनुष्य है, तो वो हर तरह का force इस परिभाषा में इंक्लूडेड है। ये जो criminal force टर्म है इसको इंग्लिश में बैटरी कहते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपने हमेशा ध्यान रखनी है कि जो criminal force है वो बहुत ही ज़्यादा स्लाइट भी हो सकता है, जैसे कि Section 95 of IPC में बताया गया है। बट स्लाइट जो हार्म वगैरह होता है एज पर Section 95 वो ऑफेंस नहीं माना जाता है। बेसिकली criminal force क्या होता है, एक तरह का एक व्यक्ति के द्वारा अपनी एनर्जी का दूसरे ह्यूमन बीइंग के ऊपर एक्सरसाइज किया जाना, ये कहलाता है criminal force. और ये डायरेक्टली भी एक्सरसाइज किया जा सकता है या फिर इनडायरेक्टली भी इसको एक्सरसाइज किया जा सकता है। अब हम आपको एग्जाम्पल्स के ज़रिए बताएंगे कि कब force criminal force में तब्दील होता है, तो इससे आपको ये क्लियर हो जाएगा कि force आखिर है क्या चीज़ एंड criminal force क्या चीज़ है। तो यहाँ पर सबसे पहला एक एग्जाम्पल हम लेते हैं कि जो ए इलस्ट्रेशन दिया गया है Section 350 में, कि होता क्या है कि जो जेड है वो नाव में बैठा है और इस नाव का जो रस्सी है वो किनारे पर बंधी हुई है। अब जो ए है वो आता है, वो क्या करता है, रस्सी को खोल देता है और साशय से इंटेंशनली इस नाव को नदी में बहा देता है। बहा देना क्या मतलब, रस्सी खोल दिया, नाव तो अपने आप ही बहने लगी। तो यहाँ पर ए ने क्या किया, जो सब्सटेंस है उसको इस तरीके से डिस्पोज ऑफ किया कि उसको कोई फर्दर एक्ट करना ही नहीं पड़ा और ना ही किसी अदर व्यक्ति को कोई फर्दर एक्ट करना पड़ा। बिना किसी फर्दर एक्ट किए ऑन हिज ओन पार्ट या फिर on the part of any other person, जो जेड है वो क्या हो गया, मोशन में आ गया, क्योंकि नाव चलने लगी और जेड आपका मोशन में आ गया। तो अब ये जो चीज़ ए ने किया, इस चीज़ को हम कहेंगे कि ए ने यूज़ किया है force. तो यहाँ पर ये जो यूज़ किया है ना ए ने force, ये criminal force में तब तब्दील हो जाएगा जब जो ए है वो साशय क्या किया है, force का यूज़ किया है। फर्स्ट पॉइंट ये। नेक्स्ट पॉइंट ये कि वो साशय force का यूज़ किया है without the consent of Z, and ऐसा करने के पीछे उसका आशय ऑफेंस करने का है या फिर वो यह संभाव्य जानते हुए किया है, इसका लाइकलीहुड होने के साथ वो किया है कि ऐसे force को यूज़ करने से वह जो Z है को क्या करेगा, Z को इंजरी कॉज कर सकेगा या फिर किसी तरीके का कोई डर उसके अंदर पैदा कर सकेगा या फिर उसको वो एनॉय कर सकेगा। तो इन दैट कंडीशन हम ये कहेंगे कि जो ए है उसने criminal force किया है यूज़, उसने criminal force यूज़ किया है। इलस्ट्रेशन ए से आपको दो चीज़ें क्लियर हुई होंगी। पहली चीज़ कि मोशन कॉज करने का मतलब क्या होता है, दूसरी चीज़ Section 439 का जो प्रोवाइजो है उसका सेकंड पॉइंट। अब अगर हम बात करें इलस्ट्रेशन बी की, तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें क्लियर होंगी। पहली चीज़ कि मोशन में चेंज किया जाना, इस चीज़ का मतलब क्या है, और दूसरी चीज़ Section 349 में जो प्रोवाइजो दिया गया है उसका थर्ड पॉइंट, ये क्लियर होगा। तो यहाँ पर होता क्या है कि जो Z है, इलस्ट्रेशन बी की बात कर रहे हैं हम, कि जो Z है वो एक रथ में जा रहा होता है, तो रथ के आगे घोड़ा बंधा हुआ होता है, तो वो रथ में जा रहा होता है। तो जो ए है वो क्या करता है, घोड़े के ऊपर चाबुक मार देता है। तो जैसे ही घोड़े के ऊपर चाबुक मारा तो घोड़े की स्पीड बदल गई, यानी कि उसकी गति में परिवर्तन हो गया, घोड़ा तेज तेज भागने लगा और इस गति में परिवर्तन होने की वजह से जो Z है उसकी गति में भी परिवर्तन हो गया, रथ गतिमान हो गया तो Z भी आपका गतिमान हो गया, तो Z भी मोशन में आ गया। तो इस तरीके से यहाँ पर जो A है, A ने क्या किया, इस एनिमल को इंड्यूस किया। तो यहाँ पर जो A है, A ने क्या किया है, A ने यूज किया है force का। अब ये force criminal force में कैसे तब्दील होगा, ये force criminal force में तब्दील तब हो जाएगा अगर जो ए है वो इंटेंशनली यहाँ पर यूज़ किया है force, और इस force को उसने बिना जेड की सम्मति के, बिना जेड की कंसेंट के उसने साशय से, इस इंटेंशन से force को यूज़ किया है कि जो जेड है उसको क्या हो जाए, कोई इंजरी हो जाए या फिर वो भय में आ जाए या फिर वो एनॉय हो जाए, या फिर ये जानते हुए उसने force को यूज़ किया है कि ऐसा करने से ये लाइकलीहुड है कि जो जेड है उसको इंजरी कॉज हो जाए या फिर वो एनॉय हो जाए या फिर वो डर जाए। तो तब इस कंडीशन में ये कहेंगे कि जो ए ने यूज़ किया है force वो है criminal force. आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। इलस्ट्रेशन सी से आपको ये क्लियर होगा कि गतिहीनता कैसे की जाती है, मतलब सेसेशन ऑफ मोशन कैसे किया जाता है। और एक और चीज़, Section 349 में जो हमने प्रोवाइजो पढ़ा था उसका जो फर्स्ट क्लोज हमने पढ़ा था by his own bodily power, ये चीज़ हमने बताया था ना आपको। तो ये चीज़, ये दोनों चीज़ें आपको इस इलस्ट्रेशन में क्लियर होंगी। तो कहा क्या गया है सी इलस्ट्रेशन में? सी इलस्ट्रेशन में कहा गया है कि जो जेड है वो पालकी में जा रहा होता है, तो जो ए है वो जेड को लूटने के इंटेंशन से पालकी का जो डंडा है वो पकड़ लेता है। इस तरीके से जो पालकी है उसको वो रोक देता है, उसको वो गतिहीन कर देता है, उसको रोक देता है। तो उसको रोकने से जो जेड है वो क्या हो जाता है, गतिहीन हो जाता है, उसके मोशन को वो रोक देता है। तो यह उसने अपनी शारीरिक शक्ति द्वारा किया है, यह उसने अपनी बॉडीली पावर का यूज करके किया है। तो यहाँ पर ये जो उसने किया है ये उसने यूज किया है force. अब अगर ऐसा होता कि जो ए है उसने जो force यूज किया है साशय से, उसने force यूज किया है बिना जेड की कंसेंट के ऑफेंस को कमिट करने के आशय से उसने किया है ऐसा, तो इस कंडीशन में जो उसका force है, जैसे कि उसने लूटने के इरादे से पालकी को रोका है, तो इस तरीके से जो उसने यूज किया है बल, वो आपराधिक बल होगा। इसके लिए कहेंगे कि उसने आपराधिक बल का प्रयोग किया है। जो इलस्ट्रेशन अभी हमने डिस्कस किए उन इलस्ट्रेशन के अलावा Section 350 में और भी इलस्ट्रेशन दिए गए हैं। ये सारे इलस्ट्रेशन बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपने इनको पढ़ना है because इन इलस्ट्रेशन को सीधे प्री में दे दिया जाता है और ये पूछ लिया जाता है कि बताइए ऑफेंस कौन सा कमिट किया गया है। तो सारे इलस्ट्रेशन इक्वली इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे अच्छे से आपने पढ़ने हैं।
Section 351 में असॉल्ट डिफाइन किया गया है। ये बताया गया है कि असॉल्ट क्या होता है। असॉल्ट को हिंदी में हम कहते हैं हमला। कहा यह गया है कि जो कोई भी कोई जेस्चर या फिर कोई प्रिपरेशन इस इंटेंशन से करता है या फिर यह पॉसिबिलिटी, ये लाइकलीहुड जानते हुए करता है कि ऐसे जेस्चर या फिर प्रिपरेशन करने से किसी प्रेजेंट पर्सन को यह एप्रीहेंशन, यह आशंका हो जाएगी कि जो व्यक्ति ऐसा जेस्चर या फिर प्रिपरेशन करता है वह उस व्यक्ति पर CRIMINAL FORCE, आपराधिक बल का यूज, का प्रयोग करने वाला है। तो तब जो व्यक्ति जेस्चर कर रहा है या फिर प्रिपरेशन कर रहा है उसके लिए ये कहा जाएगा कि वह क्या करता है, वह असॉल्ट कमिट करता है, वह हमला करता है। तो इस सेक्शन के कुछ इसेंशियल इंग्रेडिएंट है। पहला इसेंशियल इंग्रेडिएंट है कि जो एक्यूज्ड है उसने क्या किया होना चाहिए, जेस्चर या फिर प्रिपरेशन CRIMINAL FORCE को यूज करने के लिए किया होना चाहिए। और ऐसा जेस्चर या फिर प्रिपरेशन जो प्रेजेंट पर्सन है, जो व्यक्ति उपस्थित है, उसके संबंध में किया गया होना चाहिए। और ऐसा जेस्चर या फिर प्रिपरेशन इस इंटेंशन या फिर इस लाइकलीहुड को जानते हुए किया गया होना चाहिए कि ऐसे जेस्चर या फिर प्रिपरेशन से किसी पर्सन यानी कि जो विक्टिम है उसके माइंड में एप्रीहेंशन कॉज होगी कि भाई वो व्यक्ति उसके ऊपर CRIMINAL FORCE यूज करने वाला है, उस व्यक्ति के अगेंस्ट वो CRIMINAL FORCE यूज करने वाला है। और साथ ही ये जो एप्रीहेंशन उत्पन्न हुई है दिमाग में विक्टिम के कि जो जेस्चर या फिर प्रिपरेशन कॉज किया जा रहा है वो उसके अगेंस्ट CRIMINAL FORCE यूज करने के लिए किया जा रहा है, मतलब CRIMINAL FORCE, मतलब CRIMINAL FORCE यूज होने ही वाला है। तो ये जो एप्रीहेंशन है वो एक्चुअल होनी चाहिए। तो तब इस कंडीशन में हम ये कहेंगे कि जो व्यक्ति जेस्चर कर रहा है या फिर प्रिपरेशन कर रहा है CRIMINAL FORCE को यूज करने के लिए और जो व्यक्ति के अगेंस्ट जो उसके समक्ष प्रेजेंस है वो ऐसा जेस्चर या फिर प्रिपरेशन कर रहा है, उसके दिमाग में अगर वो एप्रीहेंशन डाल देता है कि वो उसके अगेंस्ट CRIMINAL FORCE यूज करने वाला है, तो उस व्यक्ति के बारे में हम ये कहते हैं कि भाई वो व्यक्ति जो जेस्चर या फिर प्रिपरेशन कर रहा है वो व्यक्ति क्या कर रहा है, वो असॉल्ट कर रहा है, वो हमला कर रहा है।
लाइक जैसे कि जो ए है वो क्या करता है, अपनी लैंग्वेज में अगर मैं बताऊँ आपको तो जो ए है वो इस इंटेंशन से या फिर इस लाइकलीहुड को जानते हुए कि जो जेड है वो ये विश्वास करेगा कि जो ए है वो उसको स्ट्राइक करने वाला है, क्या करता है, मुक्का दिखाता है, मुक्का हिला के दिखाता है कि बेटे तुझे मारूंगा मैं। तो यहाँ पर इस तरीके से मुक्का दिखा रहा है वो, तो यहाँ पर जो ए है वो क्या कर रहा है, वो असॉल्ट कर रहा है। बी इलस्ट्रेशन की अगर हम बात करें अपनी लैंग्वेज में तो सिंपली यहाँ पर यह कहा गया है कि एक खतरनाक कुत्ता होता है, एक हिंसक फेरोशियस डॉग होता है, जिसे हम आम भाषा में ऐसे कहते हैं कि कटखना कुत्ता। तो यहाँ पर होता क्या है कि जो जेड है वो जा रहा होता है, अब ये कुत्ता बंधा होता है एक जगह, तो अब ये देखते हुए जो ए है वो इस इंटेंशन से या फिर इस लाइकलीहुड को जानते हुए कि जो जेड है वो क्या करेगा, इस चीज़ का विश्वास करेगा अपने दिमाग में कि जो ए है वो कुत्ते से जेड के ऊपर अटैक करवाने वाला है। तो अब जो ए है वो क्या करता है, इस इंटेंशन से जो मैंने आपको बताया और या फिर इस लाइकलीहुड को जानते हुए जो कि अभी मैंने आपको बताया, क्या करता है, जो फेरोशस कुत्ता है, जो डॉग है खतरनाक, उसकी रस्सी खोलना प्रारंभ करता है। तो यहाँ पर क्या कहा जाएगा, यहाँ पर यह कहा जाएगा कि जो ए है उसने क्या किया है, असॉल्ट कमिट किया है। ये जो इलस्ट्रेशन है ना आपकी बी इलस्ट्रेशन Section 351 of IPC की, ये जैसे कि आपको पता ही है सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन करना किसी क्राइम को कमिट करने की पनिशेबल नहीं होता, लेकिन Section 351 of IPC के तहत ये चीज़ है कि अगर प्रिपरेशन किया जाता है और उसके साथ साथ इंटेंशन रहती है, वो इंटेंशन जो कि Section 351 में स्पेसिफाइड है, तो ये चीज़ आपका एक ऑफेंस है। ये चीज़ एक ऑफेंस है। कौन सा ऑफेंस है? ये चीज़ आपका असॉल्ट है, ये चीज़ असॉल्ट मानी जाती है, ये चीज़ हमला मानी जाती है। यहाँ पर हमने असॉल्ट के बहुत सारे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, इनको आप पढ़िएगा, जिसमें से दो एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि होता क्या है, किसी के घर में हम पत्थर वगैरह फेंक रहे हैं, तो ये चीज़ क्या है, ये चीज़ इसको हम कहते हैं कि ये असॉल्ट है, और ये आपकी बात हेल्ड हुई थी महादेव पांडे के केस में। और इसके अलावा जैसे कि, अ, कोई गन किसी के ऊपर पॉइंट करते हैं, चाहे वो लोडेड है या फिर अनलोडेड है, तो कोई ऐसी gun at a person at a short distance, एक व्यक्ति के ऊपर शॉर्ट डिस्टेंस से हम क्या कर रहे हैं, कोई गन पॉइंट कर रहे हैं, then it will be assault, ये असॉल्ट माना जाता है। इसके अलावा कुछ और चीज़ों की अगर हम बात करें तो असॉल्ट का एक इसेंशियल रिक्वायरमेंट ये भी है कि जो पर्सन थ्रेटन किया गया है, जिस व्यक्ति के दिमाग में आशंका उत्पन्न की गई है, वो व्यक्ति मतलब प्रेजेंट होना चाहिए, मतलब उपस्थित होना चाहिए, मतलब कहने का है पास में होना चाहिए, जिससे वो जो डेंजर है उसकी एप्रीहेंशन उसके दिमाग में उत्पन्न हो। And at the same time ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट है कि, कि जो असेलेंट है उसके अंदर एबिलिटी भी प्रेजेंट होनी चाहिए। जो जेस्चर वो दिखा रहा है या फिर जो वर्ड्स वो कह रहा है, जिस तरीके से वो धमका रहा है कि मैं तेरे को ऐसे मार दूंगा, या फिर डंडा दिखा रहा है कि मैं तेरे को मार दूंगा, मतलब आपराधिक बल का वो प्रयोग करने वाला, इस तरीके का आशंका किसी व्यक्ति के दिमाग में वो भर रहा है, तो यहाँ पर इस चीज़ को अफेक्ट देने के लिए असेलेंट के अंदर क्या होनी चाहिए, एबिलिटी भी उपस्थित होनी चाहिए, प्रेजेंट होनी चाहिए उसके अंदर एबिलिटी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि कोई आदमी खड़ा हुआ है रनिंग ट्रेन में, मतलब जैसे कि ट्रेन जाती होती है और लोग बाग दरवाजे पे खड़े होते हैं ना, वैसी तरीके से ही वो आदमी खड़ा हुआ है रनिंग ट्रेन में, तो वहाँ से वो क्या करता है, एक थ्रेटनिंग जेस्चर करता है उस व्यक्ति की तरफ जो कि स्टेशन प्लेटफॉर्म पर खड़ा है। तो यहाँ पर उसका जेस्चर जो है वो असॉल्ट नहीं माना जाएगा, बिकॉज जो पर्सन रनिंग ट्रेन में है वो जिस तरीके से थ्रेटनिंग, थ्रेटनिंग जेस्चर दे रहा है उसको इफेक्चुएट करने का उसके अंदर एबिलिटी नहीं है, बिकॉज वो ट्रेन से कूदेगा तो खुद मर जाएगा, तो ट्रेन से तो वो कूद नहीं सकता है। ऐसी ट्रेन में जाते हुए कोई मुक्का दिखा रहा है, कोई थप्पड़ दिखा रहा है, कोई डंडा दिखा रहा है, तो इस सिचुएशन में हम ये नहीं कहेंगे कि वो हमला कर रहा है, ऐसा हम नहीं कह सकते इस सिचुएशन में, जब तक कि उसके अंदर प्रेजेंट एबिलिटी ना हो किस चीज़ की, CRIMINAL FORCE को यूज़ करने की, मतलब जो थ्रेटनिंग वो कर रहा है उसको इफेक्ट देने की उसके अंदर अगर एबिलिटी नहीं है, देन चाहे वो किसी भी तरीके का जेस्चर कर रहा हो, उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो आपका असॉल्ट की कैटेगरी में नहीं आएगा।
तो यहाँ पर आज के वीडियो में हमने force, criminal force and assault ये सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। Section 349 से लेकर 351 तक के प्रोविज़न हमने कवर किए हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। इन सेक्शंस में जो भी इलस्ट्रेशन है वो सारी इंपॉर्टेंट है, सारी आपने पढ़ ली हैं और अच्छे से इनको तैयार कर लेना। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आपको मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन चाहिए जिस टाइम पर मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो यहाँ कॉर्नर पर नीचे की साइड एक बेल आइकन बना हुआ आता है, उसको क्लिक कर लिया करो। फिर इससे आपको ये रहेगा कि जब भी हमारी वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा।
हे गाइस, जिस तरीके से हमने IPC का वीडियो सीरीज स्टार्ट किया है एंड जैसे ही वो एंड हो जाएगा तो अभी हम फिलहाल क्या कर रहे हैं, ई बुक तैयार कर रहे हैं इन सारे लेक्चर्स का जो कि हमने यूट्यूब पर प्रोवाइड किए हैं IPC के। तो जैसे ही ई बुक तैयार हो जाएगा आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अकॉर्डिंग टू मी
15 अगस्त तक आपका IPC का ई बुक तैयार कर दिया जाएगा। अगर आप लोगों को उसको परचेस करना है, जो भी इंटरेस्टेड पर्सन है वो उसको परचेस कर सकते हैं। उसको परचेस करने के लिए आपने क्या करना होगा, 15 अगस्त 2020 के बाद मुझे आपको मेरे ईमेल एड्रेस पर मेल करना होगा। मेरा ईमेल एड्रेस है znt70600@gmail.com और ये मैंने अपना ईमेल एड्रेस डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, तो आप एक बार देख सकते हैं। वहाँ पर आपने मुझे मेल करना होगा कि मैम हमें IPC के नोट्स चाहिए। देन मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके से आपने पे करना है और आपको IPC का कंप्लीट video lecture का ई बुक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। IPC के ई बुक का जो प्राइस है वो 100 रुपीज़ होगा, आपने 100 रुपीज़ मुझे पे करने होंगे। इसके अलावा आपको ये भी बता दूं कि एविडेंस का हमने ई बुक तैयार कर ही लिया है, पूरा हो चुका है। Section 17 से लेकर Section 167 तक के जो नोट्स हैं हमारे video lecture के, अगर आपको वो चाहिए एक ही ई बुक में तो आप उसको भी परचेस कर सकते हैं, वो भी 100 रुपये में मिलेगा। और उसके लिए आपने मेरे ईमेल एड्रेस पर मुझे मेल करना होगा कि मैम हमें एविडेंस का ई बुक चाहिए, तब मैं आपको बता दूंगी कि इस तरीके से आपने पे करना है एंड देन आपको ई बुक प्रोवाइड कर दिया जाएगा।